नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बर्खास्त पीटीआई शिक्षकों के परिवार से संबंधित जानकारी। किस प्रकार बर्खास्त पीटीआई शिक्षकों के परिवारों को झेलनी पड़ रही है आर्थिक तंगी, क्या-क्या आ रही हैं उनको दिक्कतें। पूरी अपडेट के लिए वीडियो को अंत तक देखना और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को इतना ज्यादा शेयर करना कि ये गूंगी और बहरी सरकार जल्द से जल्द इन पीटीआई शिक्षकों की बहाली का कोई रास्ता निकाले। तो साथियों, पूरी खबर इस प्रकार है। आर्थिक तंगी से आहत बर्खास्त पीटीआई की बेटी के आत्महत्या करने पर दुख जताया। खबर रोहतक से है। नौकरी बहाली के लिए पिछले 135 दिनों से कार्मिक अनशन पर बैठे बर्खास्त पीटीआई का विरोध मंगलवार को भी जारी रहा। इस दौरान अनशनकारियों ने शक्ति नगर निवासी पीटीआई नरेश की बेटी सोनू की सीनू के आर्थिक तंगी से आहत होकर आत्महत्या करने पर दुख प्रकट किया। साथ ही इसके लिए व्यवस्था को दोषी ठहराया। अनशनकारियों ने कहा कि पीटीआई नरेश की बेटी सीनू मानसिक रूप से पीड़ित थी, उसने आर्थिक परेशानी से तंग आकर आत्महत्या कर ली। उनके पिता बर्खास्त पीटीआई ने लोन लिया था, इसकी किस्त नहीं जा रही थी तो उस किस्त का भी उनके ऊपर बोझ था। बीएससी फाइनल ईयर की छात्रा सीनू परिवार में सबसे बड़ी बेटी थी। पिता की नौकरी जाने से वह मानसिक तनाव से गुजर रही थी। घर की आर्थिक स्थिति खराब चल रही थी। इस घटना से पूरा परिवार सदमे में था। जिले के सभी पीटीआई शोकाकुल परिवार को सांत्वना देने उनके घर पहुंचे। यहां उनका ढांढस बंधाया। पीटीआई का कहना है कि सरकार की हठधर्मिता के चलते जान देने का सिलसिला जारी है। यह एक और उदाहरण है। नौकरी जाने से आहत पीटीआई के परिवार में ऐसी घटनाएं और हो सकती हैं अगर उन्हें जल्द से जल्द नौकरी पर बहाल नहीं किया गया तो सरकार को चाहिए कि बर्खास्त पीटीआई शिक्षकों की जल्दी से जल्दी बहाली करे या उन्हें समायोजित करके उनके परिवारों के चूल्हे बुझने ना दे। तो साथियों, इन्हें रोकने के लिए सरकार को सकारात्मक सोच के बाद पीटीआई की समस्या का समाधान जरूर करना चाहिए। तो ये आज की पीटीआई शिक्षकों से संबंधित खबर है। तो साथियों, इस खबर को इतना ज्यादा शेयर करना, इस वीडियो को इतना ज्यादा शेयर करना कि पीटीआई शिक्षकों की सरकार को बहाली करने के लिए मजबूर होना पड़े, क्योंकि हर तरफ से पीटीआई शिक्षकों के परिवारों से और पीटीआई शिक्षक स्वयं की इतनी दुर्दशा हुई है इस आंदोलन की वजह से, इस बर्खास्तगी की वजह से। तो साथियों, आज की इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।